दोस्तों my name is Bhupendra Sharma motivation speaker business coach most important topic पर चर्चा करने जा रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपनी खुद की कंपनी ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, किस तरीके से आप अपनी खुद की कंपनी start कर सकते हैं। तो उससे पहले कि आप भावनाओं में खो जाएँ, आपको तो पता होगा हमारे यूट्यूब चैनल पर सिर्फ अर्निंग एंड business से रिलेटेड वीडियोस अपलोड होते हैं। तो आपका अगर सपना है एक businessman बनने का, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने का, तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। बहुत सारा पैसा कमाना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ ताकि हर नोटिफिकेशन आपके साथ पहुंचे। मिस मत करना, भूलना भी मत। शुरू करता हूं। पहला क्या आता है, खुद की कंपनी शुरू करने के लिए आपको क्या करना होगा है होता है तो खुद, ये एक सबसे क्रिटिकल पॉइंट होता है, खुद या मैं, सबसे क्रिटिकल पॉइंट यहीं पर प्रॉब्लम्स आ जाती है। आपसे अगर कोई पूछता है कि मैं खुद की कंपनी start करना चाहता हूँ, कैसे करूँ, तो आप बहुत सारी उसे राय दे देते हैं कि आप इस तरीके से अपनी खुद की कंपनी start कर सकते हैं। बट जब खुद पे बात आती है या मैं कंपनी start करना चाहता हूँ, तब क्या होता है, तब आपके पास आइडियाज़ ही नहीं रहते कि मैं कंपनी कैसे start करूँ। तब आप राय उनसे पूछते हैं जिनके पास कोई कंपनी ही नहीं है, जो कभी कंपनी शुरू ही नहीं किए, उनसे आप राय पूछते हैं और वो राय आपको ऐसे ही देते हैं जिससे आपका लॉस का सामना करना पड़ता है। तो पहला जो मेन बिंदु आता है, इस बिंदु को खुद को क्लियर करो, खुद को क्लियर करो। और राय, ये राय वाला शब्द कभी ऐसे आदमी से मत पूछना जो कभी ना तो खुद की कंपनी start किया हो, ना तो किसी कंपनी में कुछ ग्रो किया हो। तो इन लोगों से हमेशा दूर रहना। नंबर दो, नंबर दो आता है, इसी से रिलेटेड है। नंबर दो आता है self improvement, self experience, self improvement या सेल्फ एक्सपीरियंस या self selection, self selection, self improvement, self improvement. ये क्या होता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको खुद में सर्च करना है। सेल्फ सिलेक्शन, खुद अपने आप में सर्च करो, मैं क्या कर सकता हूँ, कौन सी चीज़ें निर्माण कर सकता हूँ जिससे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो। प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट बनाओगे हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल मिलेगा। सेल्फ improvement, खुद को इंप्रूव करना होगा। सेल्फ एक्सपीरियंस, मुझे किस चीज़ के बारे में एक्सपीरियंस है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको आपको साबुन बनाने के बारे में एक्सपीरियंस है, आप निरमा बनाओगे, क्या होगा, आप छः महीने तक आपकी कंपनी नहीं चलेगी, क्योंकि छः महीने तक आपको एक्सपीरियंस लेने में लग जाएगा। बट अगर आप साबुन बनाना start करते हो तो आपकी तुरंत कंपनी चलना अलग चलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन है, आपको सीखना कुछ नहीं है। सेल्फ improvement मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Number third, employee selection. Employee selection क्या होता है? सबसे मेन प्रॉब्लम तो इसकी आती है एम्प्लॉय सिलेक्शन।
आपकी company को पचासी परसेंट आगे ले जाने वाला एम्प्लॉय होता है। किस तरीके से आपकी company को आगे ले जाता है ये ये बताता हूँ। नंबर एक, देखिए, ये आपकी company को इस तरीके से आगे ले जाता है, सारा सिस्टम इसी के हाथ में होता है। एम्प्लॉय एक मैनेजर भी होता है, एम्प्लॉय एक वर्कर भी होता है, ठीक है। एम्प्लॉय को सिलेक्शन कैसे करना है? सबसे पहले आपको अपने प्रोडक्ट के अनुसार सैलरी सेलेक्ट करनी है, कितनी सैलरी मैं दूंगा, नंबर एक। नंबर दो, क्वालिफिकेशन कितना रखना है कि जो भी आपके company के एम्प्लॉय होंगे, A to Z employee, manager से लेकर के वर्कर तक, क्वालिफिकेशन आप कितना रखेंगे, कितनी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितने डॉक्यूमेंट्स लेना है। भी एक ओरिजिनल आपको लीगल अथॉरिटी बता देता हूँ कि अगर आपको आवश्यक, आप किसी भी आदमी का इंटरमीडिएट सर्टिफिकेट लेते हैं तो उसे इंटरमीडिएट एक लिमिटेड सैलरी होती है, उस सैलरी को आपको देना होगा। तो उसकी डॉक्यूमेंट्स उतने ही लीजिए जितनी की आपकी आवश्यकता हो। फिर नेक्स्ट, कैसे एम्प्लॉय चाहिए, कैसे एम्प्लॉय चाहिए, ये बहुत मायने रखता है आपके business में। आपके business में अगर गलत एम्प्लॉय आ जाता है तो आपके business को डिबो देता है। गलत एम्प्लॉय कौन सा होता है? जो अपने आठ घंटे पूरे करने आता है company में, नंबर एक, आठ घंटे पूरे करने आता है company में। नंबर दो, सिर्फ सैलरी के लिए आता है। नंबर थ्री, सिर्फ सैलरी के, सिर्फ टाइम पास करने के लिए आता है। इन तीन लोगों से, जो तीन क्वालिटी जिनके अंदर होती हैं, इनसे हमेशा दूर रहना है। जब आप इंटरव्यूज़ लेंगे, इंटरव्यूज़ में आपको ये पता चलेगा ऐसे आदमी को लाना है जो खुद की company ओपन करना चाहता हो, वो कुछ नया करना चाहता हो, क्रिएटिव माइंड हो उसका। कभी भी अपनी company शुरू करने के लिए आपको ऐसे आदमी को हायर नहीं करना है जैसे कि कोई आपके पास कॉल करे, या मेरा भाई है यार इसे रख लो, या मेरा दोस्त है इसे रख लो, मेरा रिलेटिव इसे रख लो। कभी भी ऐसे आदमी को स्टार्टिंग में आपको अपनी company में नहीं रखना है। तो employee selection most important topic है, आपकी company का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। फिर क्या आता है, product price selection. Product price selection ये कंफर्म नहीं है प्रोडक्ट प्राइस सिलेक्शन कि आपको जो है कौन सा प्रोडक्ट बनाना। प्रोडक्ट की जगह पर आपका कोई कोर्स हो सकता है, नंबर दो प्रोडक्ट हो सकता है, बुक्स हो सकती है, कोई एडमिशन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। प्रोडक्ट, अब इसमें सिलेक्शन, प्रोडक्ट सिलेक्शन किस तरीके से आप करना है, आपको करना है। नंबर एक, कैसे करना है आपको, यहाँ से शुरू करता हूँ। आपको सबसे पहले अपनी हंड्रेड किलोमीटर एरिया पकड़नी है। हंड्रेड किलोमीटर एरिया पकड़ ली, फिर नेक्स्ट नंबर पे आता है लोगों की, फिर लोगों का क्वालिटी सेलेक्ट करना है, कैटेगरी।
कैटेगरी कौन सी होती है लोगों की? Middle class, upper class, lower class. यानी आपका प्रोडक्ट 500 में बिकेगा या 200 में बिकेगा या 100 में बिकेगा। तीन चीज़ें आपको सेलेक्ट कर लेनी है। ये हो गया मिडिल क्लास फैमिली। अब आपके अगर 100 किलोमीटर एरिया में मिडिल क्लास फैमिली बिलोंग करती है तो आपको उस हिसाब से अपना जो है प्रोडक्ट की परचेजिंग मनी रखनी है। आता है जब 100 किलोमीटर, अब यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट की प्राइस रखनी है, रख दिया, ठीक है। 100 किलोमीटर में सबसे पहले आपने सर्च किया किस तरीके के लोग रह रहे हैं, कैटेगरी सेलेक्ट की, कैटेगरी के अनुसार आपको अपने प्राइस रेट रखना, प्राइस रेट के अनुसार ही उसमें जो है रॉ मटेरियल वगैरह रखना है। अब ऐसा नहीं है कि आपके मटेरियल में लग रहा है तीन सौ रुपये और आपका आप जो है उसका जो है तीन सौ रुपये ही प्राइस रेट रख रहे हैं, नहीं, आपको उसी हिसाब से प्रोडक्ट तैयार करना है। एक साबुन आपको मिलता है दस रुपये का और एक साबुन मिलता है पचहत्तर रुपये का, एक साबुन मिलता है आपका वन हंड्रेड थर्टी फाइव, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारे हर चीज़ की क्वालिटी अलग-अलग होती है, तो उसी क्वालिटी के अनुसार आपको अपना प्रोडक्ट सिलेक्शन जो है, जो प्राइस रेट सिलेक्शन करना है आपके एरिया के अनुसार। स्टार्टिंग में आपको अपने 100 किलोमीटर की एरिया को ही टारगेट करना है। फिर नेक्स्ट नंबर पे आता है company का टोटल बजट, बैलेंस शीट। इसमें क्या आपको रखना है, टोटल बजट बैलेंस शीट क्या होती है? company का टोटल बजट आपको ले, आपको ये टोटल बजट कितने दिनों का बनाना है, आफ्टर वन ईयर, एक साल से तीन साल तक। जब एक साल से तीन साल का आपको बजट बनाना है, एक साल से तीन साल का आपको बजट बनाना है, तीन साल में आपकी company कितना सेलिंग हो रही होगी, कितना उस पर सेल हो रहा होगा, उसका बैलेंस शीट कितना कहाँ कहाँ पर हमें खर्चा करना है। बैलेंस शीट पहले से होना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बैलेंस शीट आपने मेंटेन कर लिया, कहाँ पर कितना कितना खर्चा होना है, कितना रुपए मैं लोगों की सैलरी दूंगा, कौन कौन सी जगह पे कितना प्रोडक्ट सेल होगा, इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपको मेंटेन कर लेनी है। नंबर नेक्स्ट नंबर पे आता है सेल्स एंड मार्केटिंग टीम। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सेल्स एंड मार्केटिंग टीम आपको खुद की रखनी है या कोई और भी कंपनियां जो अपनी सेल्स एंड मार्केटिंग टीम रखती हैं उनको रखना है। उदाहरण के लिए अगर बात करूं तो सेल्स मार्केटिंग टीम क्या होती है, आपने खुद अपने सेल्समैन रखे और वो शॉप पे जाते हैं और क्या करते हैं, वो अपने प्रोडक्ट के बारे में बताते हैं और शॉप वाले को, शॉप ओनर को अपना प्रोडक्ट देते हैं, ठीक है, नंबर एक। नंबर दो, आप क्या करते हैं, आप एक फ्रेंचाइजी डेवलप कर देते हैं फ्रेंचाइजी दे दिया, और जब आप फ्रेंचाइजी देते हैं तब वो क्या करता है, जो फ्रेंचाइजी ऑनर होता है वो अपने अपने जो होते हैं, वो जो उसके जो खुद के से, सेलर होते हैं, वो अपने सेलर को भेज करके फिर आपकी मार्केटिंग प्रोडक्ट की करवाता है। तो वो क्या हो गया आपका, ये दो तरीके से आप अपनी sales and marketing team develop कर सकते हैं, वो आपके बजट के अनुसार होगा। नेक्स्ट नंबर के पे आता है, सबसे पहले आपको रखना है एक सेल्स टीम लिए company रखना है। अब आपकी एक company है, प्रोडक्ट यहाँ से निकला, सेल्स टीम के पास पहुँचा, सेल्स टीम ने क्या किया, उसे होल सेलर के पास रेफर कर दिया। होल सेलर ने क्या किया, उसे शॉपकीपर के पास, रिटेलर के पास रेफर किया, रिटेलर ने क्या किया, उसे कस्टमर के पास दे दिया। अब कस्टमर के जाने के पहले, अब यहाँ तक जो भी ये बीच के हिस्से हैं, इनको आप कितना परसेंट मार्जिन देंगे, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनको किस तरीके से आपको मार्जिन देना है। उदाहरण के लिए जो पहला प्रोडक्ट, जैसे कि आप अपने कंपटीटिव से, जैसे आपका कोई कंपटीटर है और आपका कोई भी प्रोडक्ट बनाता है और यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट बना रहा है, आपको आपको क्या करना है, इस आदमी से इसको अपना लगभग एक से दो पैसा ज़्यादा ही देना है, क्योंकि आपका नया प्रोडक्ट होगा। जब आप, आप इसे जैसे कि ये देता है सेवेंटी फाइव पैसा, पचहत्तर पैसा देता है, तो आपको यहाँ क्या करना है, आपको यहाँ पर कम से कम एक रुपये देना पड़ेगा या पचहत्तर से अठहत्तर पैसा भी देना पड़ सकता है। ये एक कमीशन होता है जो है एक हिसाब से आप अपने हिसाब से सेट करिएगा, ठीक है। तो ऐसे भी आपने सेट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट नंबर पे जो आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट है ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट आपको खुद का रखना है या जो है जो है किराए पर हायर करना है, ये भी एक तरीका होता है company का। इसमें सबके पास खुद का ट्रांसपोर्ट नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ ऐसी कंपनियां हैं जिनके पास ट्रांसपोर्ट सर्विस अलग से आती है। तो आपके पास अगर मनी बैलेंस बजट नहीं है तो आप किसी भी जो है company के ट्रांसपोर्ट को हायर कर सकते हैं, जब आपकी आवश्यकता होगी आएगा, आपका काम करके चला जाएगा। तो न, इसमें नेक्स्ट नंबर पे आता है ट्रांसपोर्ट, और ट्रांसपोर्ट के बाद आता है raw material. Raw material raw material के लिए आपको उदाहरण के लिए बात करता हूँ, आपको कम से कम स्टार्टिंग में दस कंपनियों से बात करनी है। चार पाँच छः सात आठ नौ दस। जब दस कंपनियों से आपसे बात करनी है, दस कंपनियों से बात करेंगे, वो आपको रॉ मटेरियल के बारे में बताएंगे। सबका जो रॉ मटेरियल का पर्चा होता है उसको अपने पास रखना है, सबका, हर एक आदमी का जितना भी देते हैं। फिर उसमें सिलेक्शन करना है कौन सा रॉ मटेरियल हमारे लिए परफेक्ट रहेगा और कम पैसे में अच्छा रॉ मटेरियल मिलेगा और मैं अच्छे प्रोडक्ट तैयार कर सकता हूँ। अब यहाँ पे आप रॉ मटेरियल सिलेक्शन करके फिर आप अपना प्रोडक्ट के लिए तैयारी करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नंबर पे आता है number eight, product packing. Most important topic यही है प्रोडक्ट पैकिंग का। क्या आता है? प्रोडक्ट पैकिंग। प्रोडक्ट पैकिंग क्या होता है? प्रोडक्ट पैकिंग देखिए, प्रोडक्ट पैकिंग डिजाइनिंग करना ही एक सबसे बड़ी जो है एक अपॉर्चुनिटी होती है, एक सबसे बड़ा टारगेट होता है डिजाइन।
डिजाइनिंग करना। अब प्रोडक्ट पैकिंग की डिजाइनिंग कैसे करना है, उदाहरण के लिए अगर बच्चे उसे यूज करते हैं तो बच्चों वाली डिजाइनिंग करना है आपको, यंग यूज करते हैं तो वो वाली डिजाइनिंग होगी, या फिर अगर बूढ़े यूज़ करते हैं तो उनकी डिजाइनिंग होगी, या अगर कोई फैमिली यूज़ करती है, फैमिली, फैमिली प्रोडक्ट बनाते हैं तो फैमिली डिजाइनिंग होगी, और या फिर अगर कोई कॉलेज का आप कोर्स सेल करते हैं तो उसकी डिजाइनिंग होगी। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस चीज़ सेल कर रहे हैं और किस चीज़ की डिजाइनिंग आप लेना चाहते हैं, ठीक है। तो जब डिजाइनिंग के ही बहुत बड़ा मायने रखता है। एक आदमी, जैसे कि एक बुक सेल होती है, उस पर लिखा है एक गरीबी से आप अमीरी की तरफ कैसे जाएं। अब यहाँ पर एक गरीब आदमी बना है, यहाँ पर एक अमीर आदमी बना है, तो क्या होगा, आदमी का विजुलाइजेशन सबसे बड़ा इफेक्ट विजुलाइजेशन पर डालता है, वो तुरंत इसे खरीद खरीदेगा। एक ये का एक ये बुक है, एक दूसरी बुक है जिस पर सिर्फ लिखा है अमीरी से गरीबी की तरफ किसे कैसे जाएं, तो ये बुक सबसे पहले सेल होगी क्योंकि यहाँ पर विजुलाइजेशन है, ठीक है। कोई भी बुक्स लिखते हैं, आपने बहुत सारी बुक्स देखी होगी, बहुत सारे प्रोडक्ट देखे होंगे, वहाँ पर उस प्रोडक्ट के अनुसार ही सब कुछ होता है। उदाहरण के लिए अगर पार्ले जी बिस्किट के लिए बात करें तो ज़्यादातर बच्चों के लिए होता है, उसमें बच्चे बने होते हैं, बट खाते बूढ़े भी हैं, बट उसे बच्चों के लिए जो बनाया गया था स्टार्टिंग में उससे प्रेजेंट है, बट इसे बाद में जो है और भी लोग खाने लगे तो बच्चों के लिए बनाया जाता है। कैंडी, उस पर जो है कैंडी क्या होता है, उस पर टॉफ़ी लड़कियों के लिए, लड़कों के लिए बनाई जाती है, बच्चों के लिए बनाई जाती है और उस पर बच्चों वाली ही डिजाइनिंग होती है। अगर वही देखिए, अगर वही एक बैग है, उसे एक से पाँच तक बच्चे यूज़ करते हैं, दूसरी डिजाइनिंग होती है। पाँच से दस तक यूज़ करते हैं, दूसरी डिजाइनिंग होगी। फिर दस से बारह वाली दूसरी डिजाइनिंग होगी। फिर जो है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, ऐसे बैग्स की अलग डिजाइनिंग होती है। तो ये सेम फंडा, इसको आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट नंबर पे आता है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन ट्रेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन क्या चीज़ है? बिना रजिस्ट्रेशन के कुछ नहीं होता है वाला। एक ऐसा आदमी, एक ऐसा आदमी जो अमेरिका से आता है इंडिया में, और उससे जो है एक ऐसा आदमी जिसे अमेरिका से इंडिया में आता है और उससे अपने माँ बाप के बारे में पता नहीं है, और इंडिया में आता है और उसे पूछते हैं आपके माँ का क्या नाम है, आपके पिता का क्या नाम है। एक अनाथालय में पला हुआ बच्चा, उसका कोई आधार है? कोई आधार नहीं है। एक गरीब माँ बाप जिनके पास एक भी बीघा ज़मीन नहीं है, कुछ भी नहीं उनके पास, कुछ नहीं है, बट उनके पास अगर माँ बाप एक आधार है कि उनके माँ बाप हैं, बट एक ऐसा लड़का जिनके पास कुछ है ही नहीं, उसका कोई आधार ही नहीं है। तो बिना आधार के आपको एक आधार बनाना होगा। आपको लॉन्ग टर्म तक अगर company ले जानी है, अगर कुछ दिन तक चलाना है तो कोई बात नहीं, चला सकते हो, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म तक आपको अपनी company को ले जाना है तो सबसे पहले एक आधार मेंटेन करना होगा। और आधार मेंटेन करने के लिए सबसे बड़ी जो भूमिका होती है वो भूमिका आपकी यही होती है, company का रजिस्ट्रेशन, और रजिस्ट्रेशन के साथ साथ जीएसटी, जीएसटी के साथ साथ वेबसाइट, और वेबसाइट के साथ साथ आपका लोगो, वेबसाइट डिजाइनिंग, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इन चीज़ों का विशेष ख्याल रखना है, जिससे कि क्या होता है, आपकी company आगे निकलती है, ठीक है। सोशल मीडिया, फिर टेन नंबर पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है सोशल मीडिया, इसका बहुत ही उपयोग है आज की डेट में दुनिया में। कैसे है? सोशल मीडिया पर आपकी company जैसे स्टार्ट होती है, आप अपनी company के नाम के अनुसार, यूनिक नाम के अनुसार अपनी company को जो है तुरंत ही उसकी website, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn सब कुछ बना देना उसी के नाम से। जितने भी फॉलोअर आएंगे आपसे जुड़ते चले जाएंगे स्टार्टिंग से। जब तक कि आपकी company हाई लेवल पर पहुंचेगी तब तक आपके फॉलोअर्स, फॉलोअर सिस्टम भी हाई रेट पर पहुंच चुका होगा। आप अपना नया प्रोडक्ट कोई भी लॉन्च करेंगे तुरंत लोगों के पास तक पहुंचेगा और फटाक से वो सेल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी company खुद की बना करके हाई लेवल पर जा सकते हैं। तो आशा करता हूँ सब कुछ अच्छी तरीके से आप समझ पाए होंगे। तो दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।